हलो दोस्तों नमस्कार, श्टडी पोर्टल में आप सब का स्वागत है, दोस्तों अब हम करेंगे हिंदी का टेस्ट पेपर नमबर आठ, साथ टेस्ट अपलोड हो चुके हैं, आपने पीछे देखे हैं, अब हम आठमा टेस्ट करेंगे, अगर आप पीछे वड़े नहीं देख लिजिए, और एक जितने भी हिंदी के टेस्ट पेपर टोटल हैं, उनका एक क्रेस कॉर्स वीडियो आपको मिल रहा है, अगर वो नेखना है, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं, आईए शुरू करते हैं, हिंदी का टेस्ट पेपर नमबर आठ से, सबसे पहले, म मंगला परसाद अतिहास, परिशोचिक परदान किया गया, किस के उपर ये किया गया, विहारी मतीराम, और दुलारे लाल भार्गो व्योगी हरी, आपका अनसर होगा D. Question number 2 कस्तूरी कुंडल बसे आतम कता है किसकी ये आतम कता है अंसर होगा मैत्रेई पूस्पा उधर के question को भी ले आता हूँ निचे से में क्योंकि question निचे है निवंद सगर्य सापदीता के निवंद कार का नाम आपको बताना है आपके पास option इधर है द्रमवीर भारती आपका उपसरक का परियोग हुआ है तुमुन परते का परियोग निम्रत में से किस अर्थ में होता है तुमुन परते का परियोग निम्रत में से किस में होगा चाहिए योग्ये के लिए या फिर करके आपका अंसर होगा के लिए तुम उनके लिए अर्थ बोद कराने के संद्र में निमलिक्त में से कौन सा कतन सत्य है कौन सा कतन सत्य है दो अर्थ बोद करवाता है लक्षना एवं वेंजना दोनों सक्तियां अभीधा पर आश्रित होती है मन की उत्पत वेदना मन ही मन में बहती चुप रहका अंतर मन में कुछमोन व्यथा कहती दुर्गम पत पर चलने का वो संबल छूट गया था अविचल अविकल वे प्राणी भीतर से तूट गया था उपर युक्त काव्य पक्तियों में कौन सा रस अभिव्यंजित हो रहा है दोस्तों यहाँ पर करून रस की बात हो रही है कर्शना सोबती दवारा लिखित संसमर्ण करती कौन सी है आपके पास अप्शन है इसमें अंसर होगा हम असमत दो वकील किस भासा का सबद है वकील जो है वो किस भासा का सबद है अर्वी का सबद है कर्शन नबर पास वह सत्री जिसका पति परदेश से आने वाला हो के लिए एक सबद आपको यहाँ पर बताना है अंसर है आग मिश्ट आग मिश्ट पति का हम देर्वा कर्शन हम जो कुछ देख रहे हैं सुन्दर है सत्य नहीं है यह दर्शय जगत भासित है बिना करम सिवोत्व नहीं परिक्त काव्य फक्तियों में निमलत में से कौन सा चंद आपको दिख रहा है अंसर होगा चोधै चोधै मात्राओं के यति से 28 मात्राओं वाला मात्रिक चंद चटा क्वेस्टन निराला की सहित्य साधना आलोचन आलोचना कर्थी के कितने भाग है आपका अंसर होगा तीन अलकेश प्रियावाची सबद है कुबेर का अनभीग सबद का विलोम बताना है अनभीग स बाय से भाटा की पर्मकरति कौँञ सी है शरलता से कलिपस्ता की और या पिर जटेलता से सरलता का और यह अनसर हो जाएगा कि निमलत में से कोन कभी कालिदास से पुर्व बरती है भारवी वास दंडी या वहुती आपका अंसर होगा यहां पर भास 1700никомत्य के मि कंसे रतना ल वो लगुत्री में नहीं आती है अंसर होगा रीतू सनार 04 चोर किसके नाटे करती है अंसर होगा हाभीто तन्वियर इदर वाले क्रेशनों को एक बर देख लाता हूं ताकि आपके लिये सबसात एक बर लेके चल सकें काव्या दर्श के रचनाकार निमलत में से कोन है आपका अंसर होगा यहाँ पर दंडी इधर वाला question भी एक बर देख लेते हैं इसका question क्या होने वाला है एक बर ले आता हूँ राज सेकर की रचना रचनाओं निमलत रचनाओं में से कोन सी रचना अधूरी है राज सेकर की कोन सी रचना इन में से अधूरी है तो देखते हैं बाल रामायन अधूरी है काम्वे मिमानसा करपूर मंदरी या बाल भारत आपका अंसर होगा डी बाल भारत निमलत में से कोन कवी अर्थ गोरों के लिए परसिद है अर्थ गोरों के लिए परसिद कवी भार भी होगा अंगी का किस राज्य की बोली है अंगी का दोस्तो बिहार की बोली है हिंदी भासा में वचन कितने परकार के होते हैं, हिंदी भासा में जो वचन होते हैं, वो दो परकार के होते हैं, एक वचन और बहुचन, लिंग की दरश्टी से दही क्या है, लिंग की दरश्टी से दही स्त्री लिंग है, दही पुलिंग है, नपुन्शक लिंग है, या उप इसर है यहां पर अभिग भिग यह सुद। इधर देखी 21 क्योस्टन, जब द्रास बटालिक टाइगर हिल की सीमा लगी गरजने, जब सहाधत लेते हिम गिरे की चट्टाने लगी गरजने, तब जाग उठे ये सेर बबर पोरु सुंकार उठा था, मात्र भूमे की बली देव उपर लहु पुकार उठा था, उपरूप कावय प्रक्तियों में कोन सा कावय गुण व्यंजित हो रहा है, यहां दोस्तों ओज की बात हो रही है, जो एक प्रकार से ओज, ओजस्वी भासन बोलते हैं, ओजसी वर्ड बोलते हैं, तो ओज, सैनिकों का ओज है यहां, इस्ट्र में अलुक समास है, तीसवा, कवी का स्त्रीलिंग है, कवी का स्त्रीलिंग, वैसे तह कवीत्री होता है, लेकिन आप इस जो नीचे लिए गए हैं, इन में से आपको पैचानना है, तो आपका अनसर C हो जाएगा, चारिशवा, जो पूजा के योग्य हो, उसे क्या कर्तक का विलोम क्या है, कर्तक का विलोम क्यर्त गन होगा, सुची एक और दो को इदर मिला कर देखना है, 22 में, एक तरफ सूची वन में लेक कवियों के नाम है, सूची दो में रतनाव का वनन किया गया है, तो बाइसमा क्रिस्टन है ये, देखिए, कालिदास, भास, मम्मट, विशोनाद, कालिदास, मेखदूत आजाएगा, तो पहले का आप मिलन करोगे दो के साथ, ठीक है, एक को आप टू के साथ मेच करेंगे, भास जो है, वो एक के साथ आएगी, सोपना, सोपन वास वद्तम, मम्मट, काव्य प्रकास, विशोनाद, साहित दरपन, अंसर आपका ये हो जाएगा, 31 वा करता के साथ नेका प्रियोग ने होना, किस उभासा की परमुक विशेष्ता है, कौन सी बासा की परमुक विशेष्ता है, अंसरों का पूरो हिंदी, 32 वांदि में से कौन सा सबद सुध है, अधिवासी ए होगा, इधर 41 वा क्रिश्तन, जिसका कोई सत्रू पैदा ही नहीं हुआ हो, उसे क्या कहेंगे आप लो, जिसका कोई सत्रू पैदा नहीं हुआ हो, उसे नहीं है, जलद है, निरद है, मेग है, वारादी नहीं है, तिरलोचन सास्त्री की कविताई हिंदी के अधरिक किस अन्य उभासा में हैं, आपके पास ओप्शन है, बर्ज मैथली, अवदी भोधपुरी अंसर होगा मैथली, कौन सा वाक्या सही है, 45 वाक्या सही है, कौन सा लोट लकार का परियोग किस अर्थ में होता है, आग्यावा असिरवाद के लिए, 34 वाक्या सही है, अन्सर होगा दिमुलत मैं से कौन सी क्रिथि कालिदार्ष करत नहीं है, कौन सी रज़ना जहोव कालिदार्ष की नहीं है, उत्राम चरित मानस नहीं है, 35 वा संग्याओ के स साथ आने वाली विभक्तियों को क्या कहा जाता है। किस तरह का यह वाक्य है। यह एक मिस्र वाक्य है। आचारिय देव ने किस भाव को चोतिस्वा संचारी भाव कहा है। आचारिय देव ने सलको कहा है। पद्मावत के रचनाकार का नाम आपको बताना है। पद्मावत के रचनाकार मलिक मुहमद जाय से जिसके पर पद्मावत फिल्म पीछे सी बनाई गई थी। उसके साथ इधर देख लिजी आपलों क्यूस्टन। बाव शांती, बाव संदी और बाव सबलता का संबन बाव के किस भेद से है। आपके पास अप्शन्स प्रियाप्त हैं। अनुबाव स्थाई, विभाव संचारी, अंसरों का संचारी। शूर्य का प्रियावाची, इन में से कौन सा नहीं है। रवी है, भासकर है, हंस है, सारण नहीं है। जैसी धारा के कवी, जैसी धारा के कवी आपको बताने हैं। प्रेमाख्यानाक का व्यधारा। त्रेपनवा, परसंता सबद में कौन सी धवनी है। परसंता सबद में धवनी है युगमक निमलत में से कौन सा सबद स्त्रीलिंग है उच्छाह चक्र व्यू है मृतु या संकल्प मृतु जो है वो स्त्रीलिंग सबद है भक्तिकाल की समय सिमा क्या है भक्तिकाल की समय सिमा के अगर बात की जाए तो 1275, 1775, 1873, 1873, 1873 इन से कोई बैतरवा किर्ती भनीती भूति भली सोई सुर्षरी समसब कहें ही तो होई उपर्योक पक्ति में तुलसी दास ने किस कावय प्रयोजन को महत्वे दिया है यहां पर लोकमंगल को महत्व दिया गया है हिंदी के कावय भाक्षा परक समिक्सक का नाम आपको बताना है नाम से पुकारा जाता है ज्यान मारगी साखा के कवियों को आप किस नाम से पुकारा जाता है अंसर संत कविए पेच्पनवा अयोग वह कहा जाता है विश्रक को संकर सबद का अर्थ आपको बताना है तच्पन सबद, तदभो, विदेशी सबद या दो भासाओं के सबदों से मिलकर बना हुआ सबद आप का अंसर डी रहेगा हिंदी परवर्ण माला में वर्ण बताने हिंदी वर्ण माला में वर्णों के संक्या की बात होगी तो आपके पास ऑप्सन अटोमेटिकली बावन होगा जिन सबदों की विद्पती का पता नहीं चलता उन्हें कहा जाता है तदशम, तदभो, देशज या फिर आपका अंसर यहां पर संक्र होगा देशज अंसर होगा इसमें प्लाट का मोर्चा अरिपोर्ताज के लेखक का नाम आपको बताना है अंसर होगा समसेर भादूर सिंग 66 मुख कमल समीब सजे थे दो किसले दल पुरायन के उप्रियुक्त पंक्तियों में कोन सा अलंकार है तो कोन सा अलंकार होगा 66 मां क्यूशन का अंसर होगा आपका अ प्रतेतर में अरे याया वार्द रहेगा यदि किस निदा की रचना काव्य यात्रा वर्तांत जीवनी या फिर डायरी अंसर होगा आपका यहां पर काव्य यात्रा वर्तांत यात्रा वर्तांत रोग उसके बाद क्वेस्टन नंबर 67 रेती संपरदाय से संबंदित काव्य सास्त्रिय गरंत आपको बताना है तो आपके पास options काफी है और अनसर पहला या जाएगा काव्या लंकार सूत्थ अठावनवा क्वेस्टन सिंदू सेज पर धरा वदू अव्तनिक संकुच बैठी थी इस आवतरण में कौन सी सबद सक्ति का परियोग हुआ है आंसर होगा व्यांजना चरण कमल बंदो हरी राई में कौन सा अलंकार है कौन सा अलंकार होगा रूप कलंकार है यहां पर क्वेस्टन नमबर 68 चिरद जिल जीवो जोरी जुरे क्योंने संदे गंबीर को घटी ये विर्सम भानुजा ये हलदर के वीर उपरियोग दोहे में कौन सी सबद सक्ति का प चाहवत का अर्थ आपको बताना है एक पंथ दो काज एक सा दो काम हो जाना बी अंसर होगा स्थरवा दोनों हाथ में लड़ू मुहावरे का अर्थ आपको यहां पर बताना है किसी भोज में सरीक दोनों हाथ में लड़ू दो तरफा लाब एक दोनों आथ में लड़ू या यास, 79, उन्चास में परियुक्त उपसर्ग बताईए, उन्चास में परियुक्त उपसर्ग बताना है, आपका जो अंसर होगा, वो आपका ए रहेगा, असी, सीमा पार खालिस्तान तैनात है, इज़त उतारना, व्यर्थ वक्वास करना, अपमानित करना, विन्मर का प्रियाव अच्छी सब्द बताईए, बादूर सुशील भक्त या फिर विज्ञानी सुशील एंसर होगा, इदर वाड़े क्रेशनों को साथ में देख लें, आप भरस में कुल कितने सवर थे, आपका अंसर रहेगा इसमें, आप, मगई, किस हिंदी परदेश की बोली है, मद्य परदेश, ओप्सन में बिहार, बिहार अंसर आजएगा, देव कवी की रचना बताईए, देव कवी की रचना की बात होगी तो भाविलास होगा, सहीत लहरी के रचना कार, सूरदास जी, बासाओं के पारिवारिक वरगीकन का आधार है, अतिहास, अस चाप की स्थापना किस ने की, अस चाप की स्थापना विठल दास दुवारा की गए, पुसब दंत की स्थापदी के कवी थे, अंसर होगा, दस्थापदी के, सकी संपर्दाय के संस्थापक बताईए, अंधे की लकडी का आर्थ बताईए, अंधे की लकडी यानि एक मात्र सहारा, उसे बोलते है न, कि बुड़ी मा का, राम बुड़ी मा की अंधे की लकडी खाँ, एक मात्र सहारा, जिसके पास और कोई अल्टरनेट या उप्षन ना हो, दोहा कोस किस की रतना है, 91, दोहा कोस किस की रतना है, अंसर होगा सरपब, 98, गोश्वा में तुलसिदास की अंतिम रतना कौन सी है, तुलसिदास सी की अंतिम रतना अनुबान बाहू, 84, वरक्सों को बड़े समूह को कहते है, वरक्सों के बड़े समूह को क्या नाम दिया जाता है, आपके पास ओप्षन है, अकली आगार अमबार अनुब, वन आयर अनसर, बरज भासा का विकास किस से हुआ, बरज भासा का विकास दोस्तों, सोर सैन से हुआ, काविय की रीती सीखी, सुक्विन सो देखू, देखी, सुनी, बहुलोग की बातें, इस कावियोक्ती के कवी का नाम बताईए, नाम बताईए अंसर होगा अलका सरावंगी तो इस टेस्ट में यही थे यह आपका टेस्ट नमबर 8 पा टेस्ट नमबर 9 हम लोग नेक्ट में